Hello everyone, आज के वीडियो में discuss करने वाले हैं MBA की एक बहुत ही जाधा popular specialization अगर आप सोच रहे हैं future में जो खुद का family business है उसको run करना है या फिर खुद का business startup करना है आपको कही ना कही रिमार्ग में बचपन से ही एक सपना था कि मुझे खुद का business करना है खुद का business setup करना है तो उसको मद्दे नजर रखते हुए जो सबसे suitable specialization है वो है मेरे according entrepreneurship आज के वीडियो में BBA in entrepreneurship से जोड़ी हर एक doubt, हर एक detail मैं आपके साथ share करने वाला हूँ तो बहुत ही simple language में एक-एक चीजे पे हम एक-एक चीजों पे हम नजर दालने वाले हैं और देखने वाले हैं क्या ये course आपको suit करेगा या नहीं क्या benefits हैं, क्या negative हैं, क्या procedure है, कौन से colleges हैं, A to Z सब कुछ चालू करें वीडियो को, बिना कोई time waste करते वे, चलिए, स्टार्ट करेंगे हमेशा की तरह बिलकुल introduction से मैं स्टार्ट करूँगा What do you mean by MBA in entrepreneurship? सबसे पहला मेरा point है, समझाने से पहले, सबसे पहले एक सुन्दर सा, बहुत ही सुन्दर एक plan हमने select कर लिया है MBA in entrepreneurship focuses on student who wish to become entrepreneurs or run existing business मतलब कि जो student है, जो candidate है, या तो वो entrepreneur बनना चाहते हैं, businessman बनना चाहते हैं या फिर उनका कोई existing business है, father का, mother का कोई existing business है और उसी को carry forward करना चाहते हैं, उसी business को आगे continue करना चाहते हैं उन बच्चों के लिए एक बहुत ही suitable यह हमारे specialization है MBA in entrepreneurship clear हो पारा है, yes or no, चलिए second point है, this course help student understand how to start a business यह course सिखाता है students को, इक course को, नहीं, course को नहीं, business को start कैसे करना है, setup कैसे करना है, कौन-कौन से fundamentals होते हैं क्योंकि एक business को set up करने से पहले हमें जानने ज़रूरी है, इस सारी information आपको इस course के अंदर मिलती है, and run it efficiently, सिर्फ business खोलना ही नहीं, उसको profitable बनाना भी आपको इस course में सिखाया जाता है, it provides knowledge about getting funds and to use them appropriately, obviously चीज़ है, अगर आप खुद का business set up कर रहे हैं, तो एक funds की requirement होती है, knowledge की requirement होती है, सारी चीज़ों की requirement होती है, लेकिन funds जो है सबसे basic need है, किसी भी business को start up करने की, तो यहाँ पर यह भी सिखाया जाता है, जो कि आपके पास required fund है, the amount of corpus that you have, उसको effectively कैसे manage करना है, वो भी इस course के थुरू आपको insight, knowledge, awareness दी जाती है, clear उपार है, third point है, an MBA degree provides a student the opportunity to meet different people who are also associated with different businesses, एक और अच्छी चीज़ होती है न, ऐसे जब specialization के आप course करते हो न, तो आप like-minded person के साथ एक familiarity बनाते हो, friendship develop करते हो, क्योंकि आपको long term business में काफी जादा help करती है, क्योंकि देखे, obvious सी चीज़ है, अगर कोई MBA में entrepreneurship specialization चुन रहा है, तो उसको भी आपके तरह कहीं न कहीं कीड़ा है, कहीं न कहीं उसके भी दिमाग में सपना है, कि मुझे business startup करना है, कुछ का कुछ न कुछ start करना है, तो आपके thinking pattern, आपका interest area, आपकी strength कहीं न कहीं match करती होगी, तो आगे जाकर ये एक fruitful partnership में developed हो सकती है, या फिर आपका एक alumni network जो होता है, वो बहुत अच्छा बन सकता है, आगे जाकर आप किसी के help ले सकते हैं, या आप किसी और की भी help कर सकते हैं, तो ये biggest advantage है this course का, इस अलाव student to make a new connection, which will be beneficial to the student, जैसे मैंने बताया आपको future में जाकर, कभ आपको उस friend की जरुवत पढ़ जाए, जिस friend ने आपके साथ MBA in Entrepreneurship कराता है, यू never never know, यह रोपार है बच्छा, तो master's का ये फाइदा होता है, क्योंकि जहां, master's को कड़ते वक्त आपका education point of view से awareness अपने peak पे होता है, top पे होता है, क्योंकि आपको 11-12 में थी समझ नहीं थी, graduation में भी इतनी समझ नहीं थी, लेकिन जब आप master's के लिए जाते हैं, तो आपका जो understanding level होता है, काफी high होता है, और जब आप ऐसे creative, ऐसे professional courses करते हैं, तो बहुत अच्छा आप utilize कर पाते हैं, उस knowledge को, उस friendship को, उस experience को, clear हो पारा है, complex तो नहीं करा रहा हैं, ज़्यादा कूशिश कर रहा हूं, जितना simple हो सके, आपके सामने इस course के सारे information में रख सकते हूं, MBA in entrepreneurship provided student with knowledge related to, बच्छा, global strategies बताई जाती है न, हो सकता है, आप अपना business foreign में भी setup करना चाहते हैं, अपने branches बगेरा, foreign में भी setup करना चाहते हो, what are the strategies that you have to adopt, यह समझाई जाती है, merger और acquisitions क्या है, technical aspect है, किसी firm को जब merge करते हैं, दो firm आपस में मिलती है, merger या किसी firm को आप acquire करते हैं, acquisition, ठीक है, entrepreneur strategies पढ़ाई जाती है, venture capital क्या है, private equity क्या है, यह सारे fundamentals सिखाये जाते हैं, जो कि किसे भी business को run करने के लिए required होते हैं, clear हो पारा है, अच्छा, यह सिर्फ MBA in entrepreneurship class नहीं है, यह आपकी master class MBA course की भी चल दिया, ऐसा लग रहा होगा, आपको कि आप 1st SEM में admission ले लिया है, और एक entrepreneurship class attend करने हैं, ठीक है, तो मैं कोशिश करता हूँ कि आपको वो field दे सकूँ, MBA में admission लेने से पहले ही, रहे, चलिए, student must get into an MBA in entrepreneurship, when the student has a clear plan about the business venture, और he or she want to pursue, एक और चीज़ यहाँ पर disclaimer type का है, कि आपको clear cut पता होना चाहिए, कि मुझे MBA के बाद ये चीज़ करनी है, इसलिए मुझे entrepreneurship specialization चूज करनी है, हर specialization चूज करने के पीछे कही ना कही इक reason होना चाहिए, आपकी strength और कही ना कही आपका interest होना चाहिए, तब जाकर वो एक decision fruitful हो पाता है, उसका result अच्छा मिल पाता है हमें, students who belong to a business oriented family are most likely to benefit the most from this course, जिनका कही ना कही family business है, वो बहुत जादा कुछ सीख पाएंगे, क्योंकि खून में business है बोलते हैं, तो उनको know-how थोड़े बहुत पता है, जब वो practical exposure देखेंगे, real life examples के थुरू समझेंगे, उसका theoretical side देखेंगे, practical side देखेंगे, internship अगेरा करेंगे, तो और जादा उनको जो उनकी knowledge है, जो fundamental knowledge है, वो advanced level तक जा पाती है, राइट, चलिए, students who have a business plan in mind must do an MBA in entrepreneurship, MBA in entrepreneurship उन बच्चों के लिए भी superior है, बहुत अच्छा है, जिनके दिमाग में पहले से ही business plan है, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, जिनसे मैंने बात करी है, counseling के थूँ भी, या फिर in general भी, मैंने offline classes के थूँ बात करी है, तो एक common trade देखा जाता है, जिन बच्चों को भी आगे कुछ बड़ा करना है, ideas के उनके पास कमी नहीं रहती है, वो 11-12 में भी होते हैं, उनके पास बहुत अच्छे questions होते हैं, बहुत अच्छे questions वो पूछते हैं, बहुत अच्छे ideas उनके पास होते हैं, तो यह हमारे MBA and entrepreneurship के information थी, benefits थे, technicalities थी, suitability थी, जो मैंने समझाई हैं, अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, course के बारे में देखते हैं, eligibility क्या है, colleges क्या है, ठीक है, चली बच्चा, MBA and entrepreneurship की eligibility, eligibility क्या होती है, मतलब कौन बच्चा एक course को कर सकता है, सबसे पहली चीज बच्चा, bachelor's degree आपके पास होनी चीए, किसी भी discipline में ज़रूरी नहीं है, MBA in entrepreneurship के लिए आपका BMS पे ग्राउंड हो, BBA बैग्राउंड हो, या B.com बैग्राउंड हो, आपने B.tech करा है, B.H.C. करा है, B.A. करा है, B.com करा है, doesn't matter, आपने कुछ भी करा है, आप MBA in entrepreneurship के लिए अपलाई कर सकते हैं, does that make any sense, clear हो पारा है, चलिए, एक और important चीज, अगर आपको MBA in entrepreneurship करना है, तो आपको अच्छे college से करना है, हर अच्छे college में, हर अच्छे college में entrance होता है, तो ये कई national level entrance है, कई university level entrance है, जो कि आपको देने पढ़ सकते हैं, अगर आप MBA in entrepreneurship, किसी top class Indian colleges से करना चाहते हैं, और हमेशे कितर है, वापिस से dialogue repeat करूं, MBA करो, तो मेहनत करकर, entrance को crack करकर, अच्छे college से करो, नहीं तो इतना जादा पैसा, कहीं पे invest करना, बेवकूफी होती है, MBA कर दिया, placement के नाम पे zero है, कुछ भी placement नहीं मिली, और you end up having a job of rupees 10,000 per month, after finishing your MBA, does that make any sense, कोई पंड़ा के लिए रोपा रहा है, 10,000,000 का course करकर, 10,000 per month की job करना, नहीं न, आप भी नहीं करना चाहते, तो better क्या है, मेहनत करकर, जी जान लगा कर, second year से ही start कर दो, अपने graduation के MBA entrance की preparation, that's the right time, उसे पुछो सार, right time क्या है MBA entrance की preparation का, second year of your graduation, तो क्योंकि first year में आपको adjust करने में नया है, college नया है, subject नया है, adjust करने में time लगता है, yes, चलिए बच्चा, आगे बढ़ते हैं, age बगरा कुछ नहीं है, ठीक है, age की कोई problem नहीं है इसमें, आप किसी भी age में कर सकते हैं, जादर तर colleges, अजब working experience का क्या point है यहां पर, अगर आपके पास working experience, graduation के बाद 3-4 साल कहीं पर work करा है, तो top colleges में admission के लिए आपको ज़ादा preference देते हैं, जिनके पास work experience है, that's it, ठीक है, क्या है entrepreneurship के, social entrepreneurship क्या है, business environment क्या है, internal as well as the external, principle and practices of management क्या है, कौन-कौन से practical owners हुए हैं, जिन्होंने management principles दे हैं, जोकि उस समय भी applicable थे, आज भी applicable है, marketing के principles क्या है, accounting and finance क्या है, entrepreneur finance क्या है, taxation क्या है, operations or production क्या है, project management क्या है, entrepreneurship process and behavior, operation management, corporate communication, ethics, diversity, industrial marketing, legal aspect, corporate entrepreneurship, ये कई ऐसे subject हैं, जोकि आपको पढ़ाय जाते हैं, चार सेमिस्टर होंगे, दो साल में आपके दो साल का MBA in entrepreneurship है, जहांपर हर सेमिस्टर में छे से साथ subject, जहांपर चार के पांच, ये चार से पांच theoretical, दो के नियर अबाउट प्रेक्टिकल रहता है, पांच नियर अबाउट थेोरिटिकल, दो के नियर अबाउट प्रेक्टिकल, प्रेक्टिकल में भी क्या? स्टैट्स, accounting और finance, that's it, clear हो पारा है, creativity and innovation in entrepreneurship, leading changes in family business, emerging market क्या है, और retaining और franchising model क्या होता है, उसके बारे में भी आपको detail information दी जाती है, अब मैंने बच्चा यहां पर कई abroad colleges भी list करें, आपके पास, क्योंकि कई बच्चे बोलते हैं, कि सर हमें MBA abroad से करना है, so what are the good colleges that I can do my MBA from abroad? तो यह हमारे कुछ ऐसे colleges हैं, जिसमें आप entrepreneurship, MBA के थूरू फॉरण से कर सकते हैं, जिसमें Stanford है, MIT है, Harvard है, Imperial College है, Copenhagen है, Penn है, Warton, IESE Business School है, Cambridge है, IE Business School है, Oxford है, तो यह top 10 MBA colleges हैं, all over India में, जादर colleges आप देखेंगे, UK, US, Australia, Sydney, Canada, Switzerland वगएरा में, famous हैं, MBA and entrepreneurship के लिए, तो आप किसी भी foreign admission counselor से मिलकर, इन colleges के बारे में, जादा जानकारी ले सकते हैं, अपना portfolio तैयर कर सकते हैं, और वहां की, admission की exact जानकारी ले सकते हैं, entrance वगएरा देना पड़ सकता हैं, अब बात कर लेते हैं, इंडियन सिनारियो में, अगर आपको इंडिया से MBA and entrepreneurship करना है, कौन-कौन से अचे colleges हैं, चिलिए, Entrepreneur Development Institute of India, Gandhi Nagar, D.Y. Patel, Mumbai University, Delhi Business School, Delhi, MIT Business School, Noida, Enterprise Development Institute, Kolkata, I am Bangalore, NIMS Mumbai, Tata Institute of Social Science, Mumbai, Xavier Institute, Bangalore, Nirma Institute, Ahmedabad, इस सारे top के MBA colleges हैं, जहां पर आप MBA and entrepreneurship कर सकते हैं, सब के सब जादा तर, entrance लेते हैं, इनके entrance की तैरी करनी हैं, और in examination के तूँ, examination crack करके, आप in colleges में admission लेते हैं, लाल बहादू, शास्तरे Institute of Management, National Science and Technology Entrepreneur Development, New Delhi, Symbosis, Maharashtra, Jamia Millia Islamia, New Delhi, Institute of Marketing and Management, IMM New Delhi, प्राइट, पे 10 to 15 colleges में नहीं हाँ पर लिस्ट कर रहे हैं, और research के लिए आप in colleges का नाम Google में दा लिए, सबसे पहले इन ही college की website को लेगी, right, click करिए, और जितने भी courses वगिरा जो भी आपको करने हैं, इस institute से, fees देखिए, location देखिए, visit करिए, counselor से बात करिए, फिर एक firm decision लीचे, और ये भी देखिए कि कौन सा entrance से लेते हैं, कैसे आपको तैयरी करनी है, does that make sense, yes or no, चलिए, आगे बढ़ता हैं, कौन-कौन सी jobs available हैं, sir, हमने ये course कर लिया, कितने पैसे मिलते हैं, somewhere around 3 से 10 लाग रुपए पर एनम, clear उपार है बच्चा, अगर आपने किसी local college से कर रहा है, तो हो सकता है, 2 से 3 लाग में आपका package स्टार्ट हो, अच्छे colleges से कर रहा है, तो somewhere around 6 to 7 lakh से आपका package स्टार्ट हो सकता है, और ये सारी चीज़े different depend करती है, आपकी location पे, किस location पे आप job करते हैं, किस position में, किस company में, कितनी अच्छी companies बगरा है, क्या policies है, उस सारी चीज़े कितना hard work कर रहे हैं, कितना skill set आपने develop कर रहा है, कितनी अच्छी communication skill है, all that matter a lot, clear हो पा रहा है, चलिए, अब ये कई profile है, जिसके लिए आप apply कर सकते हैं, after finishing your MBA in entrepreneurship, business reporter, sales manager, business consultant, accountant, business analyst, customer executive, finance controller, HR manager, development officer, director, CEO, business owner, खुद के business owner, ये सारी position वो भी है, in case आप किसी और business में आप work करने जाते हैं, खुद का business start कर रहे हैं, तो आप ही CEO, director, co-founder, founder, सभी आप ही है, राइट, चलिए, business intelligence officer, CR manager, CF manager, lead analyst financial officer, banking and finance officer, bank manager, तो ये different, different profile है बच्चा, जिन में आप work कर सकते हैं, after finishing your MBA in entrepreneurship, clear हो पा रहा है, तो different, different diverse profile के लिए आप apply कर सकते हो, ज़रूरी नहीं किसी एक ही profile पर आपको target करना है, अगर आप किसी job market में job के लिए जा रहे है, तो आप MBA in entrepreneurship के बार, जो भी आपका preferred area of expertise हो, जिसमें भी आपको ज़्यादा interest हो, उसमें आप apply कर सकते हो, चलिए, दो-तीन question ले ले लेता हूँ, जो कि मैं हर वीडियो के end में लेता हूँ, सबसे पहला आता है, कि sir, आप से हमें directly बात करनी है, कुछ method है, कोई तरीका है, जिसके तुरू हम आपसे consultation ले सकें, बात कर सकें, तो बिल्कुल एक तरीका है, description में मैं हर वीडियो के नीचे एक link देता हूँ, जिसके तुरू आप अपना consultation गुक कर सकते हैं, zoom के तुरू call का consultation होता है, half an hour की हम call लेते हैं, आप और मैं बात करते हैं, जो भी आपके doubt होते हैं, मेरे साथ आप share करते हैं, और मैं पूरी कोशिश करता हूँ, उसका आपको right solution दे सबूँ, किन बच्चों के लिए हैं? सबी बच्चों के लिए, अगर आप 10th में हैं, 12th में हैं, graduation, post graduation, जो भी आपकी career problem है, life की problem चल रही है, अगर आप वो courses करने जा रहे हैं, जिनकी मैंने e-books लिखी हैं, तो definitely आपको buy करनी चीए, उससे होता क्या है, आपको उस course के admission लेने से पहले ही, बहुत सारी जानकरी, आप मैं बोलो, A to Z सारी जानकरी पता लग जाती है, कैसे course को करना है, क्या आता है, क्या नहीं आता है, entrance होते हैं, नहीं होते हैं, कौन से अच्छे colleges हैं, सब कुछ मैं, जो भी आपको course करना है, उससे related सब कुछ मैं उस e-book में जालता हूँ, और अगर video e-book है, तो सोने पे सुहागा है, टेक्स format के साथ साथ आपको videos भी मिलते हैं, जाकि आपको हर एक concept clear हो जाए, MBA की मेरी video e-book है, BBA की video e-book है, जादर professional courses की मेरी video e-book है, regular courses की मेरी video e-book बनाने वाला हूँ, या फिर convert करने वाला हूँ, जो normal e-book है, उनको video e-book है, तो definitely आप, मैं उसका link भी आपको हर description में, हर video के description में देता हूँ, तो आप definitely buy कर सकते हैं, वर्थेट है सारी चीज़े, कोई भी product मेरा लेते वगगा आपको ये नहीं लगएगा, कि आप गलत पैसा spend कर दिया, सरफ आल तो पैसे waste होगा, कभी नहीं, लगता भी है, तो comment करके मुझे बताना, कभी नहीं, zero complaint है, हजारों product मेरे e-books, sale हो सुकिये, मैं near about 3-4 साल से sold out कर रहा हूँ, e-books वगएरा, और single complaint नहीं आई है, 10,000 के उपर मैं e-books वगएरा sale कर सुका हूँ, और single complaint नहीं आई है, किसर आपके e-books, जिस purpose के लिए हमने खरीदी थी, वो हमारा purpose sold नहीं गए, कभी नहीं, ठीक है, फिर भी अगर आपको कोई, ऐसे doubt होते हैं, जो e-books के तुरू sold नहीं होते हैं, मैं हूँ ना, आपके लिए consultation के तुरू, आप मेरे साथ consultation के तुरू जोड़ सकते हैं, चले बच्चा, ये था आज का वीडियो, उमीद कर रहा हूँ, वीडियो पसंद नहीं आओगा, ऐसे ही informative वीडियो, फ्यूचर में भी आते रहेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करना, मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक आप पर सकते हैं, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, तो राइट, चले मिलेंगे नेक्स वीडियो में, तिल दें टेक केयर, गुडबाई, पढ़ते रहें, मेहनत करते रहें, क्योंकि आपका भी दिन आएगा, थाइगा, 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 तो रहें,